प्रूप करते हूं तरत्रदेश के फते पुझिले की खबरों क्यों जाब फते पुर में आपरेशन त्री मेत्र से अपराद में आ रही ग्रावट नमस्कार नामित कश्यप और आप देख रहे हैं गामा टाइमच दियों सिसी पिल्दी कैमरों की मदद से पुलिस को अपराद करें को सब्सक्राइब होगा है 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 जनपत फते पुर में शाषन की मंशा के अनुरुक ऑपरेशन त्रीनेत के तहर तक बग आठ हजार के आसपास कैमरे इंस्टॉल किये गए हैं अलग-अलग ग्रामेल छेत्रों में शहरी छेत्रों में चौक चौराओं पर और जो भी समवेदन शील हमारे मिकसाबादी के छेत्र हैं वहाँ पर और इनके माद्यम से एक सतत निगरानी की जो पूरी प्रक्रिया है उ इसके माद्यम से अपराद नियंदरन में भी काफी सहायता मिली है भीर प्रबंदन में सहायता मिली है यातायाद प्रबंदन में सहायता मिली है और एक जो पुलिस की पूरी सुरच्छा विवस्ता होती है उसको मजबूत करने में ऑपरेशन ट्रिनेट के तहत इन कैमरों का बहुत महतपूर योगदान है विगत कुछ महीनों में जो हमारे बहुत ही साहयता मिली है साथ ही साथ इन केमरों के माध्यम से थानों की निगरानी में भी साहता मिल लई है हर थानों पे पांच कैमरे का सेट लगवाया गया है जिसके माध्यम से थानों की जो गत्विधी है उसको भी देखा जा सकता है डारेक्ट यहां से मॉनिटरिंग की जा सकती है तो कुल मिला के ऑपरेशन त्रिनेट के तहट एक जो तीसरी आख आपने बताया है वो वास्तिक तत्य है कि इसके माध्यम से एक सतत और सचेत एक सुरच्छा व्यवस्ता हमारे यहां से तरकशील है मुख्याले पे ही हमारे यहां इसका एक CCTV कंट्रोल रूम बनाया गया है जहां पे बड़ी स्क्रीन के माध्यम से जो समवेदन शील छेतरों में हमारे कैमरे लगे हुए है उनकी मॉनिटरिंग की जाती है और जो भी कोई व्यक्ती संदिक दवस्ता में दिखता है या कोई भी समस्या वहां पे उत्पन होती है तो मॉनिटरिंग जो हमारा कच है वहां पे जो हमारे बैठे हैं डूटी पे कर्मचारी वो संबंदित अधिकारियों को सूचित करते हैं और जिससे तकाल वहां पर सहायता पहुँचाई जाती है इस तरीके से इससे विजविल्टी बढ़ती है यहां से भी बढ़ता है यहां से दो पाएंडे है लेस्पोर्ट हो गया है लेस्पोर्ट है वो कोड़ दरवा को नेकान में आखला करता Cand carried back आ इस दो में काने के जा सद्राव रहा कि दो भूल atac और युटेट न ankind कहा है और दुल 2500 को सीथे मैं जा नशना आट आट चामना इसना धर को रहा है ऐस दीडे़ाक है पीलन काने हुरा धर कर दो कर दो